तस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्रीगौराङ्गा नित्यानन्द श्री अद्वैतचन्द्र गदाधर श्रीवासादि गौरभक्तवृन्दा वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च। पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्णा कृष्णा, हरे हरे। हरे राम हरे राम राम राम, हरे हरे। तो पिछली बारी हम लोग चर्चा कर रहे थे कि जबकि भगवान हमारे भीतर ही हैं, तब भी हमारे अंदर होते हुए भी हमारे अनुभव में नहीं आ रहे। हम्म? इस बात में तो कोई संशय नहीं है कि भगवान तो हमारे भीतर ही हैं, पर भीतर होते हुए, इतना करीब होते हुए भी भगवान हमारे अनुभव में नहीं आ रहे। हमने चर्चा करी थी, उसका कारण ये है कि जो भीतर है वो हर समय हमारे विचार देख पा रहा है और हम लोग अपनी क्रियाओं से भजन कर रहे हैं, पर विचार हमारे जो हैं वो अभी किसी भी प्रकार से शुद्ध नहीं है और हमारे जो इच्छा है वो विषयों में ही आनंद पाने की है। तो क्योंकि हमारे हृदय से हम विषय में ही आनंद पाना चाहते हैं और हृदय में ही भगवान बैठे हैं और पूरा जीवन हम लोग जो है वो भजन करते हैं क्रिया से। बाहर से तो पूजा हो रही है, अर्चना हो रही है, श्रवण, अध्ययन, माला, नाम जप, ये सब हो रहा है। तो इसीलिए हम लोगों के मन में एक विचार आता है, ये सबके मन में अंदर आता है कि नाम की इतनी अगाध महिमा हम लोगों ने सुनी, उसके बावजूद भी दसियों साल हो गए हमें नाम लेते हुए, पर आज तक हमें अनुभव नहीं हुआ। जबकि एक नाम की इतनी महिमा बोली गई है, फिर ऐसा क्यों है कि इतना नाम लेने पे भी अजामिल ने अपने पुत्र को बुलाया एक बार नारायण, तो साक्षात नारायण की सेना आ गई, विष्णु दूत आ गए, और हम तो हरि का ही नाम पुकार रहे हैं। उसने अपने पुत्र को पुकारा था और हम हरि को ही पुकार रहे हैं। उसके बावजूद इतना नाम लेने पे भी कोई नवीन व्यक्ति भक्त बनेगा, नवीन भक्त बनेगा कोई व्यक्ति तो वो यही पूछेगा, भाई आप इतना नाम का गान करते हैं, लेकिन नाम तो लेने से कुछ ऐसा हो नहीं रहा। तो क्यों नहीं हो रहा है? क्योंकि हमारे भीतर भगवान बैठे हैं। हम मुख से नाम तो ले रहे हैं, और ऐसा भी नहीं है कि नाम निष्फल हो रहा है, कि हम मन से नहीं ले रहे तो उस नाम का कोई लाभ नहीं हो रहा। प्रत्येक नाम जो है, ऐसा बताया जाता है कि वो सबसे पहले प्रत्येक नाम, चाहे आप हृदय से ले रहे हो, नहीं ले रहे हो, चाहे आप मजाक उड़ाते उड़ाते भी ले रहे हो, ए तुम लो ये कृष्ण नाम, हम नहीं लेते, ऐसा बोलने में भी अगर किसी ने कृष्ण नाम बोल दिया तो ऐसा बोलते सबसे पहले नाम जो है जीव के संचित कर्मों का नाश करता है, जो उसके पिछले गोडाउन में जो पड़ा हुआ है, जो अर्जित है उसके बहुत सारे जन्मों के कर्म, वो कर्म जो है सबसे पहले उनका नाश होना शुरू होता है पीछे से। ये जो हम भुगत रहे हैं ये क्या है? ये हमारे प्रारब्ध है। ये जो इस शरीर से हम भुगत रहे हैं ये हमारे प्रारब्ध है। और संचित कर्म क्या है जो हमारे पीछे, जैसे कहते हैं ना, एक तो दुकान है और एक पीछे गोडाउन में माल भरा हुआ है।
जो इस जन्म के नहीं।
दुकान का माल तो दिख रहा है और बिक रहा है और पीछे गोडाउन में भरा हुआ है, वो अगली बार फिर आएगा हमारे पास। अभी हमारे प्रारब्ध हम सब लेके जन्म हुआ है हमारा। तो नाम जब हम लेना शुरू करते हैं, हम कहते हैं उसका तो कुछ हो नहीं रहा जो इतना नाम लिया। तो जो बेध्यान से भी नाम लिया, जो बेमन से भी ध्यान लिया, नाम लिया, वो नाम क्या होता है? वो नाम भी काम तो कर रहा है, मगर वो आपके संचित कर्मों को अभी जला रहा है, और वो भी जरूरी है। अगर मान लीजिए संचित कर्म नहीं जले तो फिर अगला जन्म लेना पड़ेगा, अगले जन्म में फिर वो प्रारब्ध बन के आएंगे, है ना। मान लीजिए आप अपनी दुकान पे अपने एक शरीर से एग्जाम्पल ले रहा हूं, हालांकि इसकी कोई तुलना नहीं, उदाहरण समझने के लिए कि आप केवल 10 किलो माल बेच सकते हो अपनी दुकान में। तो ये शरीर जो है वो इस बारी 10 किलो का प्रारब्ध लेके आया, लेकिन करोड़ों किलो पड़ा हुआ है अभी। तो जब तक वो नहीं जाएगा तब तक शरीर पे शरीर, शरीर पे शरीर मिलता रहेगा। पर समस्या कहाँ है कि संचित कर्म तो हमारे नाम जला रहा है, पर अभी जो हम कर्म कर रहे हैं, एक तो प्रारब्ध हम भोग रहे हैं और दूसरा हम कर्म कर रहे हैं, तो जो हम कर रहे हैं वो अगले जन्म के फिर प्रारब्ध बना रहे हैं। मान लीजिए कि बेध्यान से नाम जीवन भर करते रहे और हमारे सारे संचित कर्म खत्म हो गए, सब खत्म हो गया, पिछला कोई रिकॉर्ड नहीं है। तो इस जन्म के जो कर्म हैं वो तो आगे आएंगे, वो आगे प्रारब्ध बन के आएंगे। बात समझ पा रहे हो? पिछले खत्म हो गए, पर जो अभी कर रहे हैं, तो हमें दो तरीके से अपने कर्मों का हिसाब करना है। एक तो संचित कर्म जो हमारे हैं संचित, वो सारे खत्म हो जाएँ, और दूसरे हमारा हृदय साफ हो जाए कि इस बारी जो हम कर्म कर रहे हैं वो हमसे भूल से भी कोई ऐसा कर्म ना हो जिसका प्रारब्ध हमें अगले जन्म में भुगतना पड़े। जो हम क्रिया कर रहे हैं वो भजन की ही हो, जो हम क्रिया कर रहे हैं वो शरणागत, शरणागति में ही हो, भगवान के ही अंतर्गत हो, ताकि ये वाले जो कर्म हैं ये अगले जन्म में प्रारब्ध ना बन जाए। अगर आप अपने बेस्ट ऑफ लाइफ जीते हो और बेध्यान से, ध्यान से माला नहीं हो रही लेकिन बस मुंह से नाम जप हो जा रहा है, और सारे संचित कर्म भी खत्म कर लेते हो, तो इस जन्म के जो कर्म है वो तो खराब है, क्योंकि हृदय तो आपका विषय में लगा हुआ था अभी भी। तो ये हृदय का परिवर्तन कैसे होगा, ये प्रश्न था जहां हमने बात छोड़ी थी कि ये, ये कैसे होगा कि इस बारी मेरा हृदय परिवर्तन हो जाए, पिछले मेरे संचित भी खत्म हो जाए, ये प्रारब्ध ये शरीर भोग के खत्म हो जाएगा, ये भी खत्म हो जाए, और इस जन्म में मैंने जो कर्म किए वो भी सारे सफाई हो जाए, ताकि अगले जन्म में सीधा भगवत धाम। हम्म, ये हमारा जीवन का लक्ष्य है। तो हमें जो आज तक अनुभव नहीं हुआ उसका, उसका कैसे हमें हिसाब करना होगा, उसका क्या इलाज हमें करना होगा, उसके लिए बोला जाता है कि अपना मन शुद्ध करने का सबसे सर्वोच्च तरीका है श्रवण। कुछ नया नहीं है, जो हम कर रहे हैं वही है। हमें ध्यान से श्रवण करना है और फिर श्रवण को मनन करना है। ये एक बड़ी समस्या है आजकल। एक फायदा भी है और एक नुकसान भी है। फायदा क्या है कि आज घर बैठे बैठे हम लोग कहीं भी किसी भी संत की कथा को बड़े सुलभ से हम लोग अपने घर बैठे, ड्राइंग रूम में बैठे, टॉयलेट में बैठ के नहाते हुए, दुकान पे बैठे, ऑफिस में बैठे, चलते हुए, मेट्रो में, कहीं पे भी हम लोग कान पे लगा के कथा सुन सकते हैं। ये एक फायदा है। नुकसान क्या है कि इतनी कथा और इतने चैनल हैं कि हम लोग श्रवण तो करते हैं पर उस श्रवण को मनन करने का हमारे पास समय नहीं है। इसीलिए वो श्रवण इतना उच्च कोटि का श्रवण है, सिद्ध महात्माओं का श्रवण करने को मिल रहा है घर बैठे, मगर उसका लाभ नहीं हो रहा। क्यों लाभ नहीं हो रहा? आज कथा सुनी, दोपहर को दूसरी सुनी, शाम को तीसरी सुनी, अगले दिन सुबह फिर कोई और सुनी, फिर दोपहर को कोई और सुनी, फिर शाम को कोई और सुनी। अब पिछले दिन आपने सुबह क्या सुनी थी वो आप रिकॉल भी नहीं कर पाओगे मैंने क्या सुनी थी, वो चली गई। अब क्या है, अब तो होड़ है आगे, अभी आज आ गई, फिर ये, अब फिर दोपहर को ये, फिर मनन कब होगा?
मान लीजिए कि कोई आप पढ़ाई पढ़ रहे हो, अगर मान लीजिए इस अध्यात्म की छोड़ो, भौतिक जगत में ही अगर हम किसी कक्षा में हैं और हम पढ़ रहे हैं, आज आपने एक चैप्टर पढ़ा, शाम को दूसरा पढ़ा, रात को तीसरा पढ़ा, अगले दिन फिर सुबह फिर ये फिर ये, अब आपका एग्जाम हो जाए, क्या आएगा आपको वहाँ पे? क्या आता होगा कुछ? कुछ भी नहीं आता होगा, क्योंकि कुछ मनन तो किया ही नहीं, कुछ जीवन में तो उतारा ही। मनन का मतलब है उसको समझना, जो खाया है उसको हजम करना। बहुत सारा खाते रहोगे खाते रहोगे खाते रहोगे, हजम करोगे ही नहीं तो स्वास्थ्य बिगड़ेगा ना, बनेगा थोड़ी। स्वास्थ्य कब बनेगा? जब जो खाया है उसको हजम करे, जो सुना है उससे दो बात पकड़े। मान लिया एक घंटे के श्रवण में ऐसा तो नहीं आप साठों मिनट की सारी बात जो है आपके भीतर घुस जाएगी, दो बातें तो घुस जाएं, और उन दो बातों का तो मनन करे कि ये बात आज से लागू करनी है, ये बात समझनी है। आप वो दो बातें अगर पकड़ लोगे तो आप देखोगे कि हर कथा में वो दो बातें आपको मिल जाएंगी। हम्म। फिर बढ़ोगे, हाँ ये भी तो लगभग वही बात कह रहे हैं, हाँ ये भी तो लगभग वही बात कह रहे हैं। तो ये करते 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 हमारा मनन होगा। जब हमने एक बात पकड़ी और जो उस बात को पकड़ी वो करनी है, समझ रहे हैं? हमारी समस्या ये है, हम श्रवण तो बहुत सारा कर लेते हैं। अब मैं ये कहूँ कि आप सब जो यहाँ बैठे हो कि भाई आप श्रवण नहीं करते, आपको ये ऐसा तो नहीं है, श्रवण भी हम बहुत करते हैं। प्रॉब्लम यही है कि बहुत कर लेते हैं। अब कर रहे हैं तो इतना श्रवण कर रहे हैं कि जो सुन रहे हैं वो भी बेध्यान से, जैसे जरा कैसे भी सुन लिया, कहीं भी सुन लिया। और जैसे पहले मैंने पहले भी एक बार चर्चा करी थी, श्री मलूक पीठ के राजेंद्र प्रसाद जी महाराज बता रहे थे कि उन्होंने एक बार और एक संत से सुना था कि बोले उन्हें उन्हें कैसेट दी कि भैया ये आप कथा सुन लो। तो उन्होंने वो ट्रांजिस्टर में जो कैसेट लगाई, जो पुराने ज़माने में ऐसे कैसेट और ट्रांजिस्टर लगती थी, उसको भी आसन दे के उस पर बिठा के ऊपर और उसके बाद नीचे चौकड़ी मार के बैठ के फिर उसको सुनी। बोले वाणी तो वही है। अब हम उस वाणी को चलते फिरते आधी आवाज़ आई आधी नहीं आई, बीच में बात भी कर रहे हैं वो भी सुना, एक मिनट मेरा दस मिनट का लेक्चर रह गया, एक मिनट वो सुना, हाँ क्या बात कर, फिर फिर वो सुना, फिर वो सुना, फटाफट ख़त्म कर दिया, चलो जी हमने पूरी सुन ली कथा। अब हम जो ये बच्चों को कथा देते हैं ना, अब ये कैसे करते हैं, क्योंकि इन्हें पता है क्विज होएगी। अगर मैं आपसे पिछली कथा की क्विज कर लूँ, आप में से 99% फेल हो जाओगे, 100 भी हो सकते हो, एक प्रोबेबिलिटी छोड़ी है मैंने बस।
जैसे अब हमने कहाँ कथम की थी कथा, अगर मैं, मैंने बताया, अगर मैं आपसे पूछता तो आप में से अधिकांश लोग नहीं बता पाते कि क्या है, जबकि खत्म तो बड़ी एक्साइटमेंट में हुई थी कि मन कैसे शुद्ध करना है, ये अगली बार चर्चा करेंगे। मगर हम लोग भूल जाते क्यों? क्योंकि कोई है ही नहीं, कुछ है ही नहीं, मनन ही नहीं है। बस सुन लिया किसी तरीके से पूरा करके, बस ठीक है। अगर आपको पता हो कि क्वेश्चन पूछे जाएँगे, फिर आप सुनोगे ना जैसे, वैसे सुनना चाहिए समझने के लिए। अगर क्वेश्चन के लिए पूछूँगा तो फिर भी एक सिलेबस की तरह हो जाएगा, वो भी लाभ नहीं है। मगर सुनना वैसा चाहिए, और इस उत्सुकता से नहीं कि मेरे से पूछा जाएगा, इस उत्सुकता से कि मुझे इसको लागू करना है। मेरी नहीं, किसी की भी कथा सुनो, जिसकी भी सुनो उसका मनन करो। अगर केवल श्रवण और मनन नहीं हुआ उसका कोई लाभ नहीं। इसीलिए मैं प्रत्येक भक्त को कई बार ये बात बोलता हूँ, रोज सुबह शाम नई कथा, नई कथा, नई कथा, ये वाली कथा, अब इनकी कथा, अब उनकी कथा, उनकी कथा, दो घंटा बैठे, दो घंटा में चार कथा सुन ली, उसका लाभ नहीं होगा, नहीं होगा, हंड्रेड परसेंट नहीं होगा। आराम आराम से सुनो, आराम आराम से, क्योंकि जो आप अपने भीतर उतार लोगे वही कथा आपके लिए साकार है। अब कोई रिकॉर्ड तो बना नहीं रहे कि भैया मैं तो इन महाराज जी की हजार कथा सुन ली है, मेरी तो एक भी कथा मिस नहीं हुई, मैं तो सब सुन ली। और माना कितना उन महाराज जी का, उन संत की आप कितने उतार पाए हो जीवन में चरित्र, वो कोई नहीं उतार पाया, सुन सब लिया तो क्या लाभ हुआ? अंत में तो जो लेके जाओगे उसका लाभ होगा ना, है ना। मैं देता रहूँ, देता रहूँ, देता रहूँ और आपका नीचे गिरता रहे, गिरता रहे, गिरता रहे, उसका क्या लाभ हुआ? जो हम अंत में लेके पहुँचेंगे वो लाभ होगा। हो सकता है कोई व्यक्ति एक दो कथा सुन के ही बड़ा ऊपर पहुँच जाए और कोई व्यक्ति हजार कथा सुन के भी कुछ ना समझे, गधा ही रहे। ये संभव, और हजार वाला गधा ही रहेगा जो जल्दी से सुन रहा है। तो इसलिए आराम से श्रवण करो, उस श्रवण का मनन भी करो। भगवान की कथा, लीला, भक्तों की कथा, कुछ भी हो, ये सब एक ही है। भगवान की कथा, भक्तों की कथा, भक्तमाल की कथा, ये सब एक है। भगवान की लीला, भगवान की कथा सुनने वाले के हृदय में सीधा उसके श्रवण इंद्रियों में जब वो कथा प्रवेश करती है तो सबसे पहले उसके मन की सफाई करती है, जो अभी हमारे लिए बहुत जरूरी है कि हमारे मन की सफाई हो। पर हम क्या करते हैं, मन से ही मनन शब्द बनाए, हम अपने मन तक तो पहुँचने ही नहीं देते उस कथा को।
फटाफट से जैसे वो होता है ना कि भाई पंडाल लगा है, यहाँ सुनी, वो जैसे खत्म हुई, वहाँ मट्ठी शुरू हो गई, अचार शुरू हो गया, भैया चाय लग गई, वहाँ महाराज जी बंद करो, वहाँ टाइम हो गया, ये शुरू हो गई। वो कथा तो क्या अंदर जानी थी, कथा से पहले तो चाय पी ली। समझ गए? मतलब मन विषयों में भाग गया तुरंत उससे पहले। तो इसीलिए बड़ा सम, समझ के जब कथा सुन रहे हैं तो वो कथा का श्रवण का हमें मनन करना, मन में पहुंचाना बहुत जरूरी है। छोटा सा ही रास्ता है ये कान से मन का। अभ्यास करना होगा कि ये बात सुनिए। देखो ये टेक्निक होती है, आर्ट ऑफ हियरिंग भी होती है। जैसे आर्ट ऑफ चैंटिंग होती है ना, ऐसे आर्ट ऑफ हियरिंग भी होती है। किस प्रकार से श्रवण करना चाहिए, जो बात सुन रहे हैं बड़ी तन्मयता से सुनना चाहिए। श्राद्धक साधक के लिए श्रवण कैसा है, जैसे दवाई है। दवाई लेने के नियम होते हैं। अब मान लो किसी का सर दर्द हो रहा है और वो उस टाइम उसको बोलो भैया आपका सिर दर्द हो रहा है, चलो उठो, आप इस टाइम एक्सरसाइज करो, एक्सरसाइज करो, दौड़ लगा के आओ, आप गर्म दूध पी लो, ये कर लो, वो कर लो। और दूसरे बंदे को कहे भैया जल्दी करना है, एक गोली खा लो, तुरंत अगर आराम दे देगा। तो तुरंत जो आराम देने वाली ये जो गोली है, ये है श्रवण विद मनन। मनन के साथ जो श्रवण किया जाता है ये औषधि का काम करती है हमारे हृदय को साफ करने के लिए। हम सबने सुना है कपिल भगवान ने अपनी माता को जो बताया, सताम प्रसंगाम मम वीर्य संविदो भवंती हित कर्ण रसायन कथा। ये कथा क्या है? हित कर्ण रसायन, हृदय की और कानों के लिए औषधि है। रसायन का एक शब्द औषधि भी होता है और रसायन का एक शब्द अमृत भी होता है। किस किस के लिए? हृदय के लिए और कान के लिए, इन दोनों के लिए ये कथा रसायन है। मैं नहीं बोल रहा हूं दवाई है, कपिल भगवान बोल रहे हैं कि ये दवा का काम करेगी। और कथा का बहुत बड़ा प्रभाव भी है। ये बात हम श्रीमद् भागवतम के महात्मा में ही सुनते हैं, धुंधकारी की कथा। आप सबने सुनी हुई है धुंधकारी की कथा। श्रीमद् भागवतम के महात्मा में ही आ जाती है। धुंधकारी किस योनि में था जब उसने कथा सुनी? प्रेत योनि में, भूत की योनि में। और भूत की योनि में उसने सात दिन जब श्रीमद् भागवतम की कथा का श्रवण किया। भूत की योनि क्या होती है? जो जीव से भी मतलब चौरासी लाख योनियां हैं, उन चौरासी लाख योनियों से भी नीचे गिर गया, मतलब सबसे लीस्ट, समझ गए? चौरासी लाख योनियों में सबसे लीस्ट जो है वो प्रेत योनि है, क्योंकि वो तड़पता रहता है जीव।
कुछ कर नहीं सकता, हवा की तरह है और तड़पता रहेगा, करना बहुत कुछ चाहता है, मगर कुछ नहीं कर पा रहा। पशु बन जाए कोई बात नहीं, कुत्ते को भूख लगी है खाना खा लेगा, सुअर को भूख लगी है खा लेगा, मगर प्रेत कुछ नहीं कर सकती। तो इसीलिए प्रेत योनि जो है वो सबसे नीच योनि मानी गई है। वो सबसे नीच योनि में धुंधकारी जो है, सात दिन कथा श्रवण के बाद भगवान का विमान उसको लेने के लिए आया। इस बात से हमें समझ में नहीं आ रही कि कथा का क्या महत्व है। क्या महत्व है कि प्रेत योनि नीच योनि को और क्या सबसे उच्च विमान लेने आ रहा है, भगवान का विमान लेने आ गया। और जो सारे मनुष्य योनि में वहां बैठे कथा सुन रहे थे, उन वो सब वहीं बैठे हैं, उन सबको छोड़ दिया। और किसको लेके जा रहा है? जो कथा सुन रहा है प्रेत योनि में। क्यों? क्योंकि बोलते सबसे तन्मयता से इसीलिए इसी ने सुनी है, क्योंकि कथा उसी के लिए बोली भी जा रही थी, धुंधकारी के लिए। सबसे ज्यादा नीड उस समय धुंधकारी को लग रही थी कि भाई मुझे है, हमें क्या है, हमें जरूरत नहीं लग रही, हमें किसी अभी इतनी अर्जेंसी नहीं लग रही कि क्या हो गया अगर आज की कथा में नहीं भी आऊंगी तो चल जाएगा इतना, मतलब बात सही है ना, अगर कोई और मुझे काम होगा, मुझे कहीं जाना होगा तो, तो चला जाओ, इतना क्या हो गया। हम सात बजे का समय है, हम नौ बजे आएंगे, हम साढ़े नौ आएंगे, थोड़ी निकल जाएगी तो क्या हो जाएगा, थोड़ा कीर्तन ही मिस हो जाएगा तो क्या हो जाएगा। तो हमारे लिए कोई नीड नहीं है इसकी। अच्छा लग रहा है अब सारे भक्त आ रहे हैं तो हम सुन रहे हैं। अगर मैं किसी एक को बोलूँ कि सात बजे भैया आप आओ, आपने आप छः बजे आओ, छः से सात आपके लिए अलग कथा होगी, जब सब आएंगे कर लेंगे यार, इतना मुझे ही क्यों इतना बुलाया जा रहा है, मैंने ऐसा क्या किया है, मुझे क्यों सुनाया जा रहा है। और धुंधकारी जो है वो क्या सोच रहा है, बस मेरे लिए है। जिस व्यक्ति ने ऐसे कथा सुनी है ना कि बस ये मेरे लिए है, उसको सात दिन बाद अभी तो वो अप्लाई करता कथा को, अभी तो उसने सुनी थी, अभी अप्लाई नहीं करी अपने जीवन में, अभी तो सिर्फ ऐसे सुनी कि ये सुन के हाँ मैं समझ गया। जैसे ही उसके हृदय में बात हो, भगवान कहाँ है, हृदय में, हृदय में आपके आगे बस समझ गया, अब ऐसे करना है, चलो विमान आ गया, चलो पता है अब अब ये ऐसे ही करेगा। तो प्रेत योनि वाला चला गया, मगर हम जो है बीसियों साल से कथा गा रहे हैं, सुन रहे हैं, बोल रहे हैं और यहीं के यहीं बैठे हैं और रोगों से ग्रसित हो रहे हैं। कितना भेद है, समझ गए बात को कि कथा का क्या महत्व है। भक्तमाल में रत्नावती आती है, उन्होंने और कोई साधना नहीं करी थी। आप रत्नावती का चरित्र मैंने बताया हुआ नहीं बताया हुआ ना? तो उनके चरित्र में आता है उन्होंने और कोई साधना नहीं करी, केवल भगवान की कथा सुनी और ऐसी महान भक्ता हुई कि भक्तमाल में उनका नाम है। और ऐसा चरित्र की एकदम जैसे मीराबाई का चरित्र, ऐसे रत्नावती का चरित्र। रानी होने के बाद भी उन्होंने अपना सर मुंडवा के ये संतों के बीच में बैठ के कथा श्रवण करती थी। ऐसा व्यसन हो गया उन्हें कथा श्रवण का। केवल एक बार एक हरि कथा सुन ली थी तन्मयता से, बस। सिर मुंडवा के माता जी सोच ले, हैं तो हमारे को तो मैं, मेरे मेरे इतने ही जो बाल हैं, मैं ऑफ़िस जाता हूँ तो एक मिलते हैं वहीं पे, उनके भी शॉप है, वो बोलते मेरे को कोई दस लाख रुपए देना, मैं तब भी ऐसी कटिंग नहीं कराऊँगा। पता नहीं तुम लोग कैसे करा लेते। और अभी तो हम पुरुष देह में हैं, जिसमें तो ऐसे होते ही हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। और स्त्री देह में मुंडन करा लेना अपने सिर का, और रानी थी, ऐसे नहीं कि चलो हमें कौन देख रहा है, रानी है। वैसे तो कोई स्त्री ऐसे नहीं सोचती कि हमें कौन देख रहा है <laughs> लेकिन फिर भी वो रानी थी, और रानी होने के बावजूद सर मुंडवा के श्रवण करी। क्या सर मुंडवाने का मतलब ये है कि बिल्कुल देह से कोई आसक्ति नहीं रह गई। कहने का तात्पर्य ये नहीं कि कोई सर नहीं मुंडवाएगा तो भगवत धाम नहीं जाएगा, मतलब एकदम आसक्ति हट गई, इस कोटि तक हट गई। हम एक बाल सफेद नहीं होने देते, उन्होंने सर मंडवा लिया, और हम तो मतलब अब तो आजकल तो सफेद छोड़ो, आजकल तो काले भी नहीं रहने देते, वो भी भूरे होने चाहिए, पूरे काले भी नहीं होने चाहिए, वो भी अच्छा नहीं लगता। तो इतनी आसक्ति जब इस देह से होती है तो फिर ये सब कथा और नाम हमारे भीतर प्रवेश नहीं कर पाते। कथा से ज्यादा जल्दी हृदय शुद्ध किसी से नहीं होता। देखो, नाम की महिमा है, मैंने बताया ना, नाम की महिमा है। नाम आप बेध्यान भी ले रहे हो तब भी वो आपके संचित कर्मों को काट रही है। ये नाम की महिमा है। हर औषधि का एक काम होता है। अब मैं कहूँ ये बहुत बढ़िया पेट दर्द की गोली है, आप सिर दर्द में खा लो तो काम नहीं करेगी ना भाई, बहुत बढ़िया औषधि है, खाते ही पेट दर्द ठीक हो जाएगा, लेकिन पेट दर्द ठीक हो जाएगा। तो नाम बहुत बढ़िया औषधि है, वो आपके सारे संचित कर्मों को जला रही है। इससे बढ़िया कोई औषधि हो सकती है? आप नाम ले रहे हो, बेध्यान से भी ले रहे हो, तब भी आपके संचित कर्म कट रहे हैं। और नाम ही ये बल देता है कि हम श्रवण ढंग से कर सके। समझ गए? तो नाम भी एक औषधि है और श्रवण अलग औषधि। श्रवण क्या है? वो सीधा आपका हृदय शुद्ध कर देगी। नहीं तो हमें क्या समझ में आई, हमें क्या करना है, हमें कैसे चलना है, क्या करना है, क्या निषेध है, क्या आदेश है, ये सब हमें कहां समझ में आएगा। शास्त्र में ये बात वर्णन है कि यदि आप बहुत से साधन करने पर भी कथा सुनने में आपकी रुचि नहीं है, साधन आपने बहुत किए हैं लेकिन अभी भी कथा सुनने में आपकी रुचि नहीं है, तो आपके साधन केवल श्रम मात्र ही है। ये बैरोमीटर है, हिसाब लगाओ। अगर आपको <coughs> अभी भी ऐसे लगता है मैं सब कर तो लेता हूं मगर अभी मेरे को ना कथा वगैरह मेरे से नहीं सुनी जाती, मैं अपना करता हूं, तो वो क्या है? केवल श्रम मात्र है। श्रम मात्र समझते हो?
एक केवल मेहनत ही कर रहे हो बस आप, बहुत। वो सिर्फ़ परिश्रम नहीं हो रहा है आपका, मेहनत हो रही है बहुत सारी, मगर उसका कुछ फल नहीं निकल रहा। अगर फल निकल रहा होगा तो आपका इंटरेस्ट होगा श्रवण में। अब देखो हम कहें, हम हम इस व्यक्ति से, मैं भौतिक उदाहरण इसलिए बार बार लेता हूँ कि आप उससे रिलेट कर पाओगे। मैं कहूँ मुझे इस व्यक्ति से बहुत प्यार है और कोई उसकी बात करे तो मैं कहूँ यार उसके बारे में मत बताओ, मेरे को बात बात नहीं करनी, मेरा प्यार है, मेरा अपना प्यार है, मैं सुनना नहीं चाहता उसके बारे में। भाई ये कैसा प्यार है जिससे प्यार होता है, है? उससे उसके बारे में तो हम ज्यादा से ज्यादा सुनना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि हर, हर वक्त व्यक्ति जिससे प्यार होता है वो खुद भी उसी की बात करता है, कोई और बात करे तो भी उसका कान खड़ा हो जाता है कि भैया ये उसकी बात कर रहा है जिससे प्यार है। और मैं कहूँ प्यार तो है लेकिन उसके बारे में मत बताओ, तो फिर क्या है, प्यार नहीं है। तो इसीलिए इतना साधन किया लेकिन भगवान से इतना भी हमारा प्रेम नहीं हुआ, भक्तों से नहीं हुआ कि हम उनके बारे में सुन पाए, तो फिर क्या किया हमने। तो इसीलिए बोलते हैं वो केवल श्रम मात्र है। कथावाचक जो है वो एक डॉक्टर की तरह है और कथा जो है वो एक औषधि की तरह है। आपको आपकी डॉक्टर क्या करता है, आपको आपकी वास्तविकता से परिचय करा देता है, अरे आपको ये बीमारी है, इसीलिए हम जाते हैं भैया वास्तविकता पता लग जाए, हमारा परिचय मिल जाए, ये बीमारी है हमारी। और फिर उसका क्या कैसे त्याग करना है, कौन सा साधन कब करना है, ये सब पता चलता है हमें। ये कथा के माध्यम से ही तो पता चल रहा है कौन सा साधन करें, क्या करें। और कथा रूपी औषधि से हमारे रोग का तुरंत निवारण हो जाता है। साधन करते हुए साधक में बहुत से ऐसे रोग आ जाते हैं जिन रोगों को साधक अपने आप से उसको दूर नहीं कर पाता। ऐसे बहुत से हमारे अंदर ऐसे कलमश हैं, ऐसे रोग हैं जो हम सोचे कि हम अपने प्रयास से उसको दूर करें, वो नहीं होता। वो कब होता है? वो सत्संग में दूर होता है। ये बात है कि नहीं? कितने और हमारे कितने सारे सवालों के जवाब स्वतः ही जब हम कथा सुनते हैं उससे मिल जाती है। हमारे मन में एक सवाल आता है, हम कथा सुनते हो इसको हमें वहां उसका सोल्यूशन मिले, पूछने की भी जरूरत नहीं है। और जो कथा सही से श्रवण करेगा उसको उत्तर मिलेंगे ही मिलेंगे, ऐसा हो ही नहीं सकता ना मिले। एक महात्मा थे, वो भागवतम कथा किया करते थे। वो बोलते थे आपके मन में डे वन से जो भी प्रश्न आए लिख लो, जो भी प्रश्न आए लिख लो, जो भी प्रश्न आए लिख लो। <coughs> लिखो इसलिए कि आपका प्रश्न आपको भी याद रहे कि ये मेरा उस समय मेरे मन में प्रश्न उठा था। और बोलते सात दिन के अंदर अगर आप सचेत रहोगे आप सबके उत्तर खुद ही लिख लोगे। सात दिन बाद आपको मुझसे पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
ऐसे थोड़े के एक कविता होती है, एक ऐसे ही काव्य रचना होती है और एक भागवतम को शास्त्र और उच्च शास्त्र बोल दिया गया। ये शास्त्र इसीलिए शास्त्र हैं क्योंकि इसमें हर चीज़ की उत्तर पहले से है। लिखने वाला चले गए, व्यासदेव यहाँ नहीं बैठे, वो चले गए। जिन जिन्होंने जो जो शास्त्र लिखा वो चले गए। अब जैसे बाबा ने टीका लिखी प्रेम भक्ति चंद्रिका की, तो बाबा बोलते थे प्रेम भक्ति चंद्रिका जब अगर भक्त पढ़ रहा है तो उसको एक कदम के बाद अगला कदम कहाँ रखना है वो उसको प्रेम भक्ति चंद्रिका में उत्तर मिल जाएगा। तो उत्तर है शास्त्र में, कथा में, सबके उत्तर है। आप जो सोच रहे हो उसका उत्तर है। आप इसके बाद जो हम बोलते हैं अच्छा कोई प्रश्न पूछो, जो आप प्रश्न पूछते हो वो भी उत्तर कहाँ से आता है? यहीं से दे रहे हैं शास्त्र से। ऐसा है ही नहीं कि कोई ऐसा प्रश्न भी इसका उत्तर और आपको मिल जाएगा। अगर आप सचेत रह के कथा सुनोगे आपको आपके प्रश्नों का उत्तर स्वतः ही मिल जाएगा। इसीलिए जितने सिद्ध महात्मा भी हैं, जो सिद्ध हो चुके हैं, वो भी हर वक्त हरि कथा ही सुनते हैं। अगर नहीं ये अभी तो हम बहुत छोटे साधक है, अभी हमें सुनने की जरूरत है, जब थोड़े हो जाएँगे फिर उसके बाद हमें कथा सुन, ऐसा कोई समय नहीं है। फिर आपकी प्रीति हो जाएगी, फिर आपको यही अच्छा लगेगा। इसीलिए महात्मा जितने सिद्ध भी हो गए, भगवत प्राप्ति भी हो गई, वो भी क्या कर रहे हैं, अब कथा ही सुन रहे हैं। हम राधा कुंड में भी कितनी बार सुनते हैं, देखते हैं कि जो सिद्ध महात्मा है वो भी क्या है, पहले वो जैसे अब वृद्ध हो गए तो वो कथा किया करते थे, आज वृद्ध हो गए तो उनके शिष्य कथा कर रहे हैं, वो उन्हीं से सुन रहे हैं, अपने ही शिष्यों से, अपने शिष्यों की कथा सुन रहे हैं, क्योंकि अब वो वृद्ध हो गए, वो खुद तो नहीं कर रहे। मगर ये क्या है, ये व्यसन है। नहीं और कुछ नहीं तो एक को अपने शिष्य को साथ बिठा के बोलते हैं पढ़ के सुनाओ, चैतन्य चरितामृत पढ़ के। उड़िया बाबा को देखते थे ना कि भाई वो वहाँ पे ये पढ़ के सुनाओ, उनके प्रत्येक समय उनके साथ कोई रहता है, उनको पढ़ के सुना रहा है। समझ गए? क्योंकि ये यही तो प्रीति है, यही तो प्रेम है। अब उनके बारे उनके सुने बिना रहा नहीं जा रहा। सौनक आदि ऋषि, ये सनक आदि ऋषि जो थे, सनक सनंदन, सनत और सनातन जो ये थे, चार भाई, ये क्या करते हैं, विचरण कर रहे हैं। चारों में से कोई एक भाई वक्ता बन जाएगा, बाकी तीन श्रोता बन जाते हैं, कथा सुनते हैं। श्रीमद् भागवतम यहाँ पे आके इन्होंने कैसे करी, एक भाई ने वक्ता बन गए, कोई भी एक वक्त भाई, तीनों भाई बैठे वो सुने। फिर थोड़ी देर बाद एक जगह कथा हुई, कहीं और गए, वहाँ दूसरा भाई वक्ता बन गया, तीन भाई श्रोता बन गए, वो सुन रहे हैं। तो हर समय कथा सुनते रहते हैं एक दूसरे से ही।
काकभूषणी जी क्या कर रहे हैं? सिद्ध महात्माओं के। जब भी हम काकभूषणी सुनते हैं, वो कहाँ पे हैं, क्या कर रहे हैं? कितने समय से उसकी गणना नहीं है। असीमित समय से निरंतर राम कथा चल रही है। गरुड़ जी को अहंकार हुआ, उन्होंने इधर उधर करके सबने लास्ट में शिव जी ने भेज दिया, काकभूषणी के बाद चले जाओ, वहाँ कथा सुन रही, चल रही है, उनकी कथा सुन के ही आपका इलाज होगा, और किसी चीज से नहीं होता। शिव जी बोले मैं भी जाके वहीं पे सुनता हूँ जब कथा सुननी होती है। अब काकभूषणी तो सिद्ध है ना, कितने योनि, वो तो बोल रहे पता नहीं कितनी बार मेरे आगे राम जी का जन्म हो गया, कितनी बार राम जी का जन्म हो गया मेरे आगे। राम जी कब आते हैं? हजार युगों में एक बार, एक हजार युग में एक बार आ रहे हैं। वो कह रहे कितनी बार आके चले गए, और वो क्या कर रहे हैं, तब से कथा ही करे जा रहे हैं, राम कथा ही करे जा रहे हैं। महादेव कैलाश पे क्या कर रहे हैं, भगवान शिव बैठ के कथा कर रहे हैं, पार्वती जी को सुना रहे हैं। कब से सुना रहे हैं? बोले कोई समय नहीं है, असीमित समय से चले जा रही है कथा, बस वो यहाँ कर रहे हैं या फिर जाके काकभूषणी जी के यहाँ पे, वाल्मीकि जी के यहाँ, वहां जाके सुन रहे हैं, निरंतर कथा चल रही है। तो ये ये साधकों के भीतर तो ये व्यसन है। व्यसन समझते हो ना, क्या बोलते हो उसको, नशा, कि उसके बिना रहा नहीं जा सकता। साधना का ये फल है कि हमारी भगवत कथा में रुचि हो जाए। अगर मैं सही सही से साधना कर रहा हूं तो मेरा मन करेगा कथा सुनने का। कहीं कहीं घर ऐसे हैं कि वो मुझे बोलते हैं आप आओ और दादा कीर्तन करना, कथा रहने देना, कथा मत करना। मैं भी बोल देता हूँ मेरे पास समय नहीं है, उस समय यहाँ जाना है वहाँ जाना है, मैं जाता ही नहीं। जो पहले ही बोल देता है कि भैया कथा मत करना, तो वो, वो मेरे को किस लिए बुला रहे हो, डांस करने के लिए? <laughs> इसीलिए बुलाते हैं लोग कि भैया चलो थोड़ा शुभ भी है और आ जाओ अपना, आप अपना बजाओ बजाओ, हम डांस डूंस कर लेंगे, मजा आ जाएगा, चलो जी आप चले जाओ भैया दूर से राधे राधे। तो जो पहले ही जिसकी ये रुचि है, और कई बारी किस कहीं गए भी हैं तो मैंने कथा करी नहीं है, आप लोगों ने देखा है कि नए किसी के यहाँ गए वहाँ गए नहीं, क्योंकि दिखता ही ऐसे है कि तो कथा में तो कोई रुचि ही नहीं है, और जहाँ रुचि नहीं है वहाँ क्या बोलोगे, वो तो वो तो सब ऐसे होते हैं, कीर्तन हो गया, नाच गाना हो गया, उसके बाद तुरंत खाना खोल देते हैं, चलो भैया अभी ये अपना करते रहेंगे, तुम अपना खाना लगाओ, तो हम भी नहीं करते भैया, चलो ठीक है जय राधे।
बिना भक्तों के संग के और हरि कथा के ये बड़ा नीरस है ये पथ भी। अगर इस पथ पे मान लो भक्तों का संग नहीं है और हरि कथा नहीं है तो फिर क्या रह जाएगा? बहुत ही नीरस हो जाएगा। आप अपने घर में बैठो, बोले अपना साधना करो, ना कोई संग है, ना कोई कथा है, ना कुछ है, तो वो जो रस है वो रस इसके बीच में से चला जाएगा। और जब रस चला जाएगा तो धीरे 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 जीव फिर वही निंदा चुगली संसार में धीरे धीरे, आप देख लो जिनका भक्तों का संग और कथा हटी है वो धीरे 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 एक समय के बाद, थोड़े समय के बाद ऐसा होता है, चलो अभी ना कई बारी हम लोग इधर उधर जाते हैं, थोड़ा खाना पड़ जाता है, सबसे पहले कंठी उतारते हैं। ऐसा नहीं कि हम मान नहीं रहे, हम सब कर रहे हैं, मगर फिर डीटी वर्शिप सुबह सुबह नहीं होती, वो अपने डीटीज किसी और को पधरा देते हैं, भाई आप ये कर लो, सुबह इतना हो नहीं पाता अभी ना, अभी थोड़ा ऐसे है, जब बच्चे बड़े हो जाएंगे फिर करेंगे। ये हमने देखा है, जो मैंने देखा है वो प्रैक्टिकल बता रहा हूँ, अपने मन से नहीं बोल रहा हूँ। जिनके पास संग नहीं है, संग नहीं है तो कथा नहीं है, तो सबसे पहले कंठी उतरेगी, डीटीज पहले डीटीज जाएंगे, फिर कंठी उतर जाती है, फिर सब हो जाता है, फिर धीरे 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 धीरे
नमस्ते। धीरे धीरे नमस्ते।
<laughs> वही सारे संसारिक, फिर वही, वो पता भी नहीं लगता कि हम कितनी चुगली कर लेते हैं, कितना निंदा कर लेते हैं, क्या कर लेते हैं, फिर वापस उसी में आस्वादन होना शुरू होता है। अब कितनी मेहनत से ऐसा हृदय तैयार हुआ है कि अगर कोई जरा सा बोलता है तो लगे ये सब नहीं, ये सब नहीं बोलो, ये सब मत बोलो। जरा सा भी कोई बोलने लगता है तो ऐसे लगता है कि यार ये बात मत करो, अब चलो जो है खत्म कर दो, बोलो मत, मगर मतलब समझ रहे हो कुछ गलत भी है तो बोलो मत, मगर ये सब बात मत करो। और फिर क्या होता है संसार में यही सबसे बड़ा आस्वादन है, मजा ही इसमें आता है, मतलब चार लोग बैठे हैं तो यही करेंगे और क्या करेंगे। तो इसलिए कथा सुने। और पिछली बार मैंने कथा के बाद ये बात बोली थी, सब लोग नहीं थे वहां पे, कि कथा सुने और वहां सुने जहां पूर्ण रूप से विश्वास हो, जहां हम उनका एक एक शब्द जो है अपने जीवन में बिना किसी संकोच के उतार सके, ऐसे विश्वास के साथ सुननी चाहिए। जब हम पहले ही सोच लेते हैं कि भाई ये जो है ना, ये कभी-कभी थोड़ा अलग बोल देते हैं, कभी-कभी थोड़ा गलत बोल देते हैं, तो हम जो है ना इनकी इतनी बात समझ लेंगे और जो नहीं समझनी छोड़ दो ना, हमें क्या करना है। हम बहुत वाइज बनते हैं, बहुत इंटेलिजेंट बनते हैं कि यार देखो सारा ये सही नहीं बोलते, मगर हमें क्या, जो अच्छा है वो लो यार। हम ये बात बोलते हैं ना इनकी कथा में, जो अच्छा है वो लो, जो अच्छा। अरे ये फैसला करने वाला कौन है? आपने जज किसको बनाया? ये श्रोता का मन जज कर रहा है वक्ता को। जब आप, आपने कथा सुननी क्यों थी? ये हम अभी क्या बात कर रहे हैं, कथा सबसे पहले क्या ठीक करती है?
मन की शुद्धि।
मन। मार किस पे पड़नी है? मन पे। जज कौन बना हुआ है? मन। विक्टिम कौन है? मन। जज कौन है? मन। आप विक्टिम को ही जज बना दो कि तू बता भाई कौन सी चीज तेरे को चाहिए, कौन सी सही लगती है, कोई तो कभी फैसला सही होगा? मन कहाँ से परिवर्तन हो जाएगा, मन कहाँ से बदल जाएगा? उस मन को मारने के लिए ही कथा सुन रहे थे और उसी मन को आपने जज बना दिया कि ये वाली बात हम यार ये ना सन्यासियों के बीच में रह के संन्यासी वाली ही टीचिंग दे रहे हैं, वो हमें नहीं लेनी, हम तो गृहस्थ हैं, तो वो छोड़ो, बाकी सब बातें इनकी अच्छी हैं। वो मन तुरंत आपको वही उपदेश दे देगा। अभी मैंने पीछे, पीछे पिछली कथा में या पता नहीं उससे पीछे बताया था, गृहस्थियों के लिए और उनके लिए कोई अलग-अलग
भेद नहीं है।
निर्देश संदेश नहीं है, एक ही है उपदेश सबके लिए। कहीं भागवतम में ऐसे नहीं पढ़ोगे भैया संन्यासी के लिए ये श्लोक, गृहस्थ के लिए ये श्लोक। तो इसलिए इस बात को समझना है कि मन की जितनी बातें, जब हमने मन को जो मारने की, नियंत्रण करने की जितनी बातें बोली गई हैं, वो सबों के लिए बोली गई हैं। समझ गए? तो हम, हमारा जब हम मन को ही जज बना देते हैं तो फिर हमारा मन जो है वही वही बातें लेता है जो हमारे लिए इजी है, कंफर्टेबल है। हाँ, महात्मा वहां पे बोल रहे हैं चाय नहीं पीनी, कॉफी भी नहीं, बाहर का खाना नहीं खाना। अरे ये लोग कर सकते हैं, ये धाम में रहते हैं, हम लोग दिल्ली में व्यस्त रहते हैं, हमारे लिए थोड़ी ये हमारे लिए नहीं है। आपने छान दिया पहले ही। अब आप अपने मन को जज बना के किसी की कथा सुनोगे भैया कभी लाभ नहीं हो सकता। हजारों साल सुन लो, आपके मन में कभी परिवर्तन नहीं आएगा, क्योंकि मन ही जज है और बड़ा चालाक है। ऐसे नहीं है कि सारी ऐसी ऐसी बातें हटा देगा तो आप तुरंत पहचान जाओ कि नहीं नहीं मैंने गलत बना दिया। कुछ कुछ बातें ऐसे ले लेगा कि चलो अच्छा हाँ ये कर लेते हैं, ये कर लेंगे, फिर चार दिन बाद कहेगा अभी इतना नहीं, अभी इतना कर लेते हैं, अभी इतना। बड़ी आसा, बड़े समझ रहे हो, बड़ी क्लेवरली आपको मार देगा, आपको नहीं वो कथा को खत्म करो इनको। वक्ता बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छा बोलते हैं, बहुत अच्छा बोलते हैं, मगर ठीक है अब हम, हम तो उतना ही लेंगे जितना हमें लेना। ऐसी कथा नहीं सुननी चाहिए। वहां कथा सुनो जहां हंड्रेड परसेंट विश्वास है, महात्मा है जो बोल रहे हैं मेरे लिए ही बोल रहे हैं, एक एक शब्द इनका सही है। मैं अगर अभी इसको फॉलो नहीं कर पा रहा हूं तो भी करना यही है, समझ गए? नहीं भी कर पा रहा हूं तो भी करना यही है, इन्होंने बोला ये सही है। ऐसे विश्वास के साथ कथा सुननी चाहिए। अगर ये विश्वास नहीं है तो वहां कथा सुनने का कोई लाभ नहीं है। वहां तो फिर आप अपनी मन मौजी कर रहे हो कि जो मन मानेगा उतना करेंगे, वो फायदा नहीं होगा। तो समय आ कितना हुआ?
हम्म हम्म जी।
हम्म।
तो श्रीमन महाप्रभु, हम ये कहाँ से शुरू हुए थे पता नहीं, पिछली बारी चर्चा हुई थी, वो न बुद्धिस्ट से जो बुद्ध लोग आए थे वो वहाँ पे कर रहे थे।
सबकी वो खंडन किया।
उन्होंने श्रीमन महाप्रभु की कथा को सुन के भी नहीं समझा और उनसे बदला लेने का प्रयास किया। और हम लोग श्रीमन महाप्रभु की दक्षिण भारत की जो यात्रा चल रही है, आगे उसमें चल रहे हैं, तो जहाँ भी श्रीमन महाप्रभु जाते वो सबको अपने चरित्र से, अपने भजन से, अपने स्वरूप से, अपने कीर्तन से, अपने गान से सबको हैरान कर देते। और जहाँ जिस मंदिर में भी जाके नृत्य करते वहाँ अनेकों अनेकों लोग जितने भी आसपास के हैं वो सब वैष्णव बन जाते। हमने पिछली बार भी चर्चा करी थी। तो चलते चलते श्रीमन महाप्रभु आगे आए, एक जगह है पाण नरसिंह, या इसको पाणा नरसिंह भी बोलते हैं। ये वो नरसिंह हैं जो पानक पीते हैं, इसलिए इनको पाणा नरसिंह बोलते हैं। पाणक नरसिंह, पानक मतलब शरबत है, पेय, एक पेय जैसे होता है, पानक नरसिंह। भगवान के जो दश अवतार में एक नरसिंह भगवान है, वहां पे बोलते हैं इनका ये मंदिर जो है ये कैसे इसका नाम पानक नरसिंह बना कि नीलगिरी में मेरे ख्याल इनका है, नहीं क्या, मंगलगिरी, मंगलगिरी में श्रीमन महाप्रभु वहां पहुंचे, विजयवाड़ा के पास में ही मंगलगिरी है, वहां पे श्रीमन महाप्रभु पहुंचे। तो मंगलगिरी जो है ये हिल्स है और यहाँ पे तीन मंदिर हैं। सबसे नीचे जो है वो एक लक्ष्मी नरसिंह मंदिर है और एक, एक और नरसिंह मंदिर है और एक ये पाणक नरसिंह है। तो पाणक नरसिंह में श्रीमन महाप्रभु वहां गए, तीनों में गए, लेकिन सबसे पहले वो पाणक नरसिंह में गए और इसी के बारे में लिखा कि वहां पे उन्होंने ऐसा नृत्य किया <coughs> नृत्य को देख के जितने भी वहां आसपास के लोग थे, बहुत बड़े बड़े मंदिर हैं साउथ में, जैसे हम देखते हैं ना, तो यहाँ पे बहुत बड़े बड़े विशाल मंदिर बने हुए हैं, मगर ये पाणक नरसिंह जो है ये पहाड़ी के ऊपर एक छोटा सा मंदिर है। पहा पाणक नरसिंह, लक्ष्मी नरसिंह और गंडाल नरसिंह, ये तीन नरसिंह मंदिर वहां पे है। एक बिल्कुल सबसे नीचे, एक पहाड़ी के बीच में और एक पहाड़ी की चोटी पे। सबसे चोटी पे जो है उसको गंडाल नरसिंह बोलते हैं, सबसे नीचे लक्ष्मी नरसिंह है। लक्ष्मी नरसिंह बहुत बड़ा मंदिर है और बीच में जो ये पाणक नरसिंह आता है ये थोड़ा छोटा मंदिर है। ये मंगलगिरी में, मंगलगिरी हिल्स वहां पे बोलते हैं, वहां पे मंदिर है। पाणक नरसिंह में क्या है कि इनकी जो नरसिंह भगवान का विग्रह है ना, वो एक जैसे पहाड़ी की गुफा है और पहाड़ी की गुफा में पत्थर पे ही नरसिंह भगवान प्रकट हुए, साक्षात खुद ही प्रकट हुए नरसिंह भगवान वहां पे। वहां बोलते पहले एक समय पे असुर आया था और उस असुर को जो नरसिंह भगवान है वो क्रोधित हुए, उस असुर को देख के, मतलब उसको मारने के लिए क्रोधित हुए और उसको उन्होंने खा लिया असुर को, उसको मारने के लिए, उसका वध करने के लिए खा लिया। तो जब उन्होंने उसको खा लिया तो उसके बाद से वहाँ पे सतयुग में जब उनको, उनका क्रोध शांत नहीं हो रहा था, बड़े सारे देवता आए उनका क्रोध शांत करने के लिए, तो जितने देवी देवता आए उनका क्रोध शांत नहीं हो रहा तो नरसिंह भगवान ने बोला कि आप मुझे शहद पिलाओ। क्यों? क्योंकि असुर को उन्होंने जो खा लिया था, तो इसके लिए उन्होंने बोला आप मुझे शहद पिलाओ। तो सतयुग में बोला उन्होंने खुद ही नरसिंह भगवान की, सतयुग में मुझे शहद पिलाना और त्रेता में मेरे को दूध पिलाया जाएगा और द्वापर में मेरे को, त्रेता में घी पिलाया जाएगा, द्वापर में दूध पिलाया जाएगा और कलयुग में मेरे को पाणक पिलाया जाएगा। तो आज भी बोलते ही ऐसा नरसिंह मंदिर है कि यहाँ पे जैसे वो विग्रह जो है वो तो पत्थर में ही है, बिल्कुल जैसे ये पत्थर है, पत्थर में ही एक शेप बनी हुई है नरसिंह भगवान की। वहाँ पे उनको एक जार पाणक, एक शरबत जो है पानी और गुड़ का ऐसे बना के मीठा, वो उनको पिलाया जाता है। और बोलते जब पिलाते हैं तो गड़ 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 आवाज आती है जैसे कोई गटक रहा है पेट में, और वो पूरा पीने के बाद फिर आधा निकाल देते हैं अपने मुंह से, वो लेके आधा नरसिंह भगवान के मुंह से बाहर आता है। ये रोज ऐसा होता है, रोज कि रोज वो आ, वो फ्यूज हो रहा होगा इसलिए बार बार हो रहा है वो। ये वाली बंद कर दो, सेकंड नंबर स्विच बंद कर दो,
ये वाले नरसिंह टेंपल में ही बनाते हैं गुड़ वाला
सेकंड सेकंड उधर से सेकंड।
वो बनाते हैं ना
तो रोज ऐसा होता है कि रोज उन्हें पानक पिलाया जाता है, वो सारा पी लेते हैं, आवाज आती है और फिर वही चरणामृत नहीं बोलते, चरणामृत चरण के अमृत को
चरणामृत।
आध्रा
बोलते हैं, अधरामृत बोलते हैं इसको, जो अधर से आए।
नहीं ये वाले नरसिंह टेंपल में भी बनाते हैं ये वाला।
तो ये वाले नरसिंह हैं और उसके बाद फिर वो जार रखा जाता है, तो उस जार को एग्जैक्ट आधा ही, आप जितना भी पिलाओगे वो पी के <coughs> आधा प्रसाद रूप में नरसिंह भगवान दे देते हैं। और बोलते वहां पे उस मंदिर के बाहर बहुत सी चींटियां, मच्छर, हाउस फ्लाइज, ये सब मक्खियां वगैरह ये सब हैं। और अंदर जबकि जब वो बाहर आता है तो बहुत सारा नीचे भी गिर जाता है, जो हनी वगैरह ये सब वो सारा मीठा ही होता है शरबत, मगर अंदर कोई भी मक्खी या कोई भी चींटी कोई प्रवेश नहीं कर सकती। नरसिंह नरसिंह मंदिर में आप देखोगे अंदर कुछ नहीं है, एकदम साफ है। बाहर जो मर्जी हो, क्योंकि हिल्स ही हैं सारी तो इस प्रकार के, मगर अंदर नहीं आती। और रोज अंदर उनको पिलाते हैं और वहां से बाहर आता है। तो इसीलिए ये पाणक नरसिंह इनको बोला जाता है। और यहाँ पे बोलते भगवान राम ने भी आके दर्शन किए थे। जो वहाँ के लोकल्स हैं वो सब ये बताते हैं कि साक्षात भगवान राम भी यहाँ आए थे और उन्होंने भी इन नरसिंह भगवान के दर्शन किए थे।
अभी भी है इनके दर्शन।
अभी भी है, हाँ, अभी भी है। अभी मैं कहता हूँ नीचे, सबसे नीचे लक्ष्मी नरसिंह, मतलब ज़्यादातर जो भीड़ है ना वो लक्ष्मी नरसिंह ही जाके वापस आ जाती है, क्योंकि लक्ष्मी नरसिंह जैसे साउथ में होता है ना, एक बहुत बड़े बड़े गेट बने हुए हैं ऐसे पूरा, तो लक्ष्मी नरसिंह का बहुत बड़ा ग्यारह मंजिला द्वार है जो द्वार नहीं बने होते ऐसे साउथ में हम देखते हैं, तो ग्यारह मंजिल का द्वार है वो जो नीचे बना हुआ है, तो वही लोग मेन मंदिर समझते हैं कि भाई ये और है, वो भी है, तो ऐसे नहीं है कि वो मेन नहीं है, वो भी है। तीन नरसिंह मंदिर है, लक्ष्मी नरसिंह, फिर पाणक नरसिंह और फिर गंडाल नरसिंह। गंडाल नरसिंह सबसे ऊपर है, तो बीच में जो ये पाणक नरसिंह है, यहाँ श्रीमन महाप्रभु गए और वहाँ पे बोलते हैं अभी भी श्रीमन महाप्रभु के चरण चिन्ह भी अभी दिखाई देते हैं लोगों को, मार्क करे हुए उन्होंने कि उनके वो जहाँ वो यहाँ आए थे यहाँ उनके चरण चिन्ह भी हैं। उसके बाद श्रीमन महाप्रभु शिवा कांची में गए और वहाँ पे शिवा कांची में शिवलिंग है, भगवान ने वो दर्शन किए। उसके बाद विष्णु कांची साथ में है, विष्णु कांची में गए, वहाँ पे लक्ष्मी नारायण के विग्रह हैं। लक्ष्मी नारायण के विग्रह को देख के ऐसा बताते श्रीमन महाप्रभु, प्रेमावेश नृत्य गीत बहुत करिला, दिना दुई रही लोके कृष्ण भक्त कोइला। वहाँ पे दो दिन रहे और दो दिन रह के जितने भी वहाँ के जन थे उन सबको कृष्ण भक्त बना दिया। जब वो विष्णु कांची जाते थे या शिवा कांची जाते थे, कहीं भी जाते थे, जैसे यहाँ कृष्ण भक्त क्यों लिखा है जबकि ये तो विष्णु कांची है, तो विष्णु कांची में हमने पिछली बारी, पिछली बारी नहीं सॉरी, मतलब रामानंद राय से पहले सुना था कि जब वेंकट भट्ट के यहाँ गए थे तो वेंकट भट्ट भी लक्ष्मी नारायण के, लक्ष्मी नरसिंह, लक्ष्मी नारायण, लक्ष्मी नारायण के उपासक थे। तो श्रीमन महाप्रभु ने उन्हें वो सारी है ना पूरे तर्क दे दे के कि तुम उनकी क्यों करते हो, लक्ष्मी जी तो कृष्ण से आके मिलना चाहती है, ये सब करती है, तो फिर तुम क्यों करते हो, ऐसे थोड़ा मजाक उड़ाने में शुरू किया, लेकिन फिर उनको ठीक से समझा के उनको भी कृष्ण भक्त बना दिया। और यहाँ पे भी जब वो जाते, विष्णु कांची जाते, शिव कांची जाते, तो सबको वहां पे बोलते वैष्णव बना देते। प्रेमावेश नृत्य गीत बहुत करिला, प्रेम वेश में नृत्य गीत कर रहे हैं। कितना करीला, बहुत करीला। वहां पे इतना मतलब इसीलिए लोग आकर्षित हो जाते हैं कि सुबह से शुरू हुए और शाम तक प्रेमावेश, क्योंकि प्रेमावेश आ गया ना तो सुध बुध नहीं रही, तो उसमें इतना नृत्य गीत करीला, वहां दो दिन रहे लोक कृष्ण भक्त कोइला, सारे लोगों को वहां पे कृष्ण भक्त बना दिया। जाके रही भावना जैसी प्रभु मूर्त देखे तिन तैसी। हम लोग जाते हैं, हम लोगों को भगवान के मंदिर में वैसे दर्शन नहीं होते। हम लोग जाते हैं तो देखो जो एकदम तामसी है, वो तामसी व्यक्ति जो है उसको केवल भगवान से कुछ मांगने की इच्छा ही होती है कि मैं ये ले लूं, मैं ये इनसे मांग लूं, मे, मेरी ये इच्छा पूरी कर दो, जो तमोगुण जिसके भीतर पर है। रजोगुण वाला बोलते हैं वो भगवान से कि भगवान कृपा करो, भगवान ऐसे कृपा करो, भगवान ये कृपा करो, उसकी वाणी थोड़ी ऐसी हो जाती है, वो कृपा पे आ जाता है। तमोगुणी वाला तो ये पैसा दे दो, ये दे दो, ये दे दो, ये घर बन जाए, ये फैक्ट्री बन जाए, इसमें रहता है। रजोगुण वाला वो कृपा याचना करता है, और जो सतोगुणी वाला व्यक्ति है, सतोगुणी भक्त जो है, वो भगवान के स्वरूप को निहारता है, वो भगवान की प्रशंसा करता है, भगवान की स्तुति करता है, आगे जाना चाहता है और बोलते जो बिल्कुल गुणातीत है, वो कहीं भी पीछे भी खड़ा रहे। पीछे भी खड़ा होगा, बस उनको एक झलक दिख जाए तो ऐसा लगता है जैसे बस ये और मैं ही है। बाकी सारी भीड़ आगे भाग रही है। भैया मुझे, मैं सबसे आगे खड़ा हो जाऊँ, वो खड़े हो जाऊँ। अब महाप्रभु जो है जगन्नाथ जी में दर्शन कहाँ करते थे?
खंबे के पीछे।
गरुड़ गरुड़ स्तंभ पे खंबे गरुड़ स्तंभ के, गरुड़ स्तंभ हमने देखा है कहाँ है जगन्नाथ जी में? एकदम पीछे जाके गरुड़ स्तंभ, वहाँ पे रह के वहाँ पे दर्शन कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि एक नजर पड़ गई तो ऐसा प्रेम आवेश में बस वो और मैं ही दिख रहे हैं और कोई दिख ही नहीं रहा बीच में, समझ गए? ऐसा प्रेम है। और हम लोग तो मतलब ऐसे होता है कि आगे चले जाओ, ये कर जाओ, मेरे को हार मिल जाए, मुझे ये मिल जाए, मुझे कुछ ऐसा मिल जाए। हम सोचते हैं शायद यही कृपा है कि बस अगर कुछ मिल जाए, कुछ दे दे, ये सब करने। तो जो गुणातीत है या सतोगुण में उसकी अलग ही वो है। मैं बोला अगर ये मैंने मांगा है, अगर भगवान मुझे आपने देना है ना ये, तो फिर कुछ दे दो मुझे, साइन दे दो कि आप ये कर दोगे, ये काम कर दोगे, ऐसा कुछ, ऐसा हम लोगों की वो रहती है। तो जैसे जैसे हम लोग सोचते हैं वैसा वैसा भगवान भी हमारे साथ फिर वैसा ही रेसिप्रोकेट करते हैं जैसे हम लोग, क्योंकि भगवान भगवान का अपना तो बोलते न स्वरूप है न श्रृंगार है, जैसा जीव सोचता है। एक मैंने बात करी थी, एक तो सच्चिदानंद स्वरूप है जो कृष्ण स्वरूप है, है ना, वो प्रेमी भक्तों को मिलता है। नहीं तो फिर जैसा आप सोचोगे भगवान वैसा बन के तैयार हो जाते हैं, जैसा आप करोगे वैसा हो जाएगा।
ये राम कथा में ही बताया। इसी में बताया था ना इसी कथा राम कथा में ही।
हाँ, जैसा आप लोग सोचोगे भगवान वैसे बन जाएँगे। अब तुलसीदास जी ने कहा, सिया राम मई सब जग जानी, करो प्रणाम जोरी जुग पानी। वो क्या कह रहे हैं? बोले सिया राम मई सब जग जानी। सब जग जानी मतलब सारे जग में सब सिया राम ही है और कोई है ही नहीं। और तुलसी जी ने भी ना, बोलते तुलसी जी ने जब ये लिखा तो वो वाराणसी में थे, ये उन्होंने लिखा, पढ़ रहे थे अपनी रामायणी तुलसीदास जी पढ़ रहे थे वाराणसी में। ये श्लोक पढ़ा, बड़ा आनंद हुआ। सिया राम मैं सब जग जानी, करो प्रणाम जोरी जुग जानी, ये श्लोक पढ़ के और फिर उसके बाद उनके विश्वनाथ जी के दर्शन करने के लिए गए। जब विश्वनाथ जी के दर्शन करने के लिए जा रहे थे तो बीच में बोलते एक बैल खड़ा हुआ था टेढ़ा। अब वो लेट हो रहे हैं कि भैया दर्शन होना है, तो तुलसीदास जी हुर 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 करके ये करके वो करके भैया ये करके करके लोगों को करके कैसे भी करके थोड़ा हाथ पीछ पूछ मार के गए विश्वनाथ जी के दर्शन करे। दर्शन करके वापस आए तो ये चौपाई जो है वहां से लुप्त हो गई। उन्होंने कहा ऐसे कैसे, ऐसे कैसे एक चौपाई बीच में से चली गई। फिर पढ़ा देखा तो ये तो वही चौपाई थी, भाई अब सब इतने सारी लिखी हैं तो ये भी आदमी थोड़ा ऐसे कहते हैं कौन सी चौपाई लुप्त हो गई। फिर याद आया ये इसमें तो मैंने बीच में ये लिखा था सिया राम मैं सब जग जानी, करो प्रणाम जोरी जुग पानी, ये कैसे गायब हो गई। फिर से लिख दी।
फिर लिख के गए, अगले दिन फिर गए, अगले दिन फिर गए तो बीच में थोड़े बंदर वंदर ये सब वहाँ पे आ गए। वो फिर हुर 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 ये सब करते हुए परेशान हो रहे, यार ये क्या, तुम्हें दर्शन करने में देरी हो जाती, दर्शन बंद हो जाएगा। और तुरंत इधर उधर उधर से भागे, दर्शन करे, दर्शन करके आए, फिर आए, फिर ये लुप्त हो गई चौपाई। तुलसीदास जी परेशान है, क्या होता है, यही चौपाई जब मैं रोज आता हूँ तो लुप्त हो जाती है। काशी विश्वनाथ जी से प्रार्थना करी कि भगवान ऐसा क्या हो रहा है कि मैं जब भी आपके दर्शन करके आता हूँ ये चौपाई लुप्त हो जाती है, कोई त्रुटि हुई क्या दास से? तो बोलते भगवान शिव वहां प्रकट हो गए और तुलसीदास जी को बोला, तुलसी जी आपने ये लिख तो दिया सिया राम मैं सब जग जानी, मगर आप अभी मानते नहीं हो इसको, ये आपने केवल लिखी लिखी है। बोले क्यों लिखी लिखी है? बोले और क्या, अब कल बैल आ गया तो बैल में तो आपको सिया राम नहीं दिखे, वहां को तो आप ठीक है आपने मारा नहीं, मगर आप इरिटेट हो गए, आप तो हटाना चाहते थे भैया ये हटे और मैं दर्शन करने जाऊं। अगले दिन आप फिर आए, फिर हनुमान जी की सेना वहां पे खड़ी हुई थी, आपने तो उनमें कोई दर्शन नहीं किए, सिया राम मैं सब जग जाने, आप तो ऐसे थे रुकावट है ये मेरे रास्ते की, ये हटे तो मैं वहां जाऊं। तुलसीदास जी बोले बात सही कह रहे हो। फिर उसके बाद उन्होंने लिख के बोले, उस दिन के बाद से तुलसीदास जी का नजरिया बदल गया। अब जहां जाए प्रणाम करे, जहां जाए प्रणाम, ये मेरे सिया राम ही है, मेरे सिया राम ही है। भगवान शिव ने स्टैंप लगा दी, भैया सब जगह है, आपने लिख तो दिया, बात सही लिखी, मानी नहीं आपने, अब मानने लग गए। तो ऐसे ही ब्रज में हम जब जा रहे हैं, हम दर्शन करने जा रहे हैं, कहीं भी जा रहे हैं, आगे भगवान है, जो बीच में है वो भी परिकर ही है, वो भी भगवान ही है। परेशान ना हो कि भैया ये आगे आके खड़ा हो गया, ये हट नहीं रहा है, ये ये नहीं, ये वो नहीं, माता जी इतनी देर हो गई, थोड़ा हमें भी आने दो, ऐसे करके हम लोग घुसते ये करते रहे। वहाँ पे एक वृंदावन में पागल बाबा का आश्रम है, मंदिर है अभी भी पागल बाबा का। पर पता है कथा पागल बाबा की? पागल बाबा क्यों बोलते हैं उन्हें? कई लोग अब गलत गलत बोल देते हैं, वो सिगरेट पीते थे इसलिए पागल बाबा बोलते हैं उन्हें, ये सब करते हैं, बोलने वाले बोलते हैं ना। पागल बाबा क्यों बोलते थे? बोलते पागल बाबा जो थे ये जो भी दिखता, जो दिखता उसको प्रणाम करते, दंडवत करते नीचे, जय हो ठाकुर जी के दर्शन हो गए, जय हो ठाकुर जी के दर्शन हो। बंदर आया, बंदर को छीन के भाग रहा है, ओ हनुमान जी आ गए, हनुमान जी आ गए, हनुमान जी आ गए, दर्शन करते, जो कुछ करे, अरे ठाकुर जी आ गए, अरे ठाकुर जी ये मत करो। हर किसी में बोले चींटे भी उनके वहां पे आ रहे हैं ना, वो चींटे को भी सोचते थे ये तो अपने ठाकुर जी है, ये चींटे थोड़ी ठाकुर जी है, मक्खी है, मक्खी थोड़ी ठाकुर जी है, ये तो देखो ठाकुर जी कितने ऐसे बोलते थे। तो सब लोग बोलते पागल है यार ये। एक बार बोलते वो वहां बैठे हुए शूकर जो है नाली में से निकल के आया, वो ओ हो वराह भगवान आ गए, वराह भगवान आ गए, बोले हार लेके भागे भैया, उनको हार पहना रहे। अब भाई सुअर को नाली में से निकल के कोई हार पहना, आप क्या बोलोगे नहीं? इसीलिए नाम पड़ गया उनको पागल बाबा। लोग बोलते पागल है, पागल है, पागल बाबा बोलते, पागल बाबा बोलते आमी पागल मनुष्य, आमी बुझते पारो ना।
और कुछ बुझते पर मुझे और कुछ समझ ही नहीं आती, मुझे तो हर जगह यही दिखते हैं, यही है यही है। तो सिया राम मैं सब जग जानी, ये दर्शन करने का, दर्शन करने की ये विधि है। कहीं दर्शन करने जाएँ, इस प्रकार दर्शन करें। ब्रज में जाके अगर आप भैया खास करके, वैसे तो सब जगह सिया राम मैं सब जगह जानी होना चाहिए, और खास करके देखो अभी हम लोग सुन तो रहे हैं ये, अब मगर ऐसा तो नहीं है सुन के अब हम लोग भी बिल्कुल ऐसे हो जाएँगे, हैं? मगर अभ्यास धीरे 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 धीरे, अगर अगर सिया राम नहीं जान रहे तो कम से कम सबके गुणों को देखने का अभ्यास बन जाए। जिसको देखे वहाँ से उसके गुण सीख ले, भाई इसमें ये गुण है, ये मेरे में तो नहीं है, इसमें ये तो गुण है, देखो ये मेरे में तो। अभी हमारी क्या अभ्यास है अवगुण देखने का, ये देखना ऐसे बैठ रहा है, ये देखना ऐसे खड़ा हो रहा है, ये देखना इसको कैसे आई है, ये देखना ये क्या पहन के आई है, ये देखना ये क्या, अभी हम यही देखते हैं। तो सिया राम मैं सब जगह जाने तक पहुँचने के लिए सबसे पहले जीव की क्या तेज होती है कि वो पहले सबके गुण देखता है। भगवान नहीं देख रहा तो कम से कम गुण तो देगा, ये इसमें ये बात है, ये मेरे में नहीं, मेरे से तो ऊंचा ही है। और ब्रज में जाएँ तो ब्रज में तो खास करके देखना चाहिए, सब ब्रजवासी या ब्रज में जो आए हैं परिकर ही हैं, ये सब वही हैं। मान लो आप, आप दर्शन तो बहुत अच्छे करके आए, रहे तो बहुत अच्छा, मगर एक जने से एक भक्त से बाद में चिढ़ के आ गए, है ये ऐसा ये इसने ये कर दिया वो कर दिया, ये खराब हो गया, सारा जो आपने करा वो सब खराब हो गया। क्यों? क्यों? देखो ना, अब उन्होंने शिवजी ने चुपाई हटा दी उनकी, भैया फिर आप मानते ही नहीं हो तो फिर आप लिखते क्यों? तो इसीलिए जो ये प्रेमावेश आता है, ये प्रेमावेश कैसे होता है? बोले ये प्रेमावेश तभी होता है जब सब में भगवान ही दिख रहे हैं, किसी से कोई समस्या नहीं है, जो है सब भगवान ही है। और फिर जब भगवत स्वरूप दिख जाए, जो उनका स्वरूप दिख रहा है, ओहो तो आनंद हो गया। तो इस प्रकार से महाप्रभु जहां जहां जाते वहां वहां इसी प्रकार से दर्शन करते। आगे और बहुत सारी जगह गए, अब समय हो रहा है तो अगली बार अब फिर से उनकी दक्षिण भारत की यात्रा में आगे चलेंगे और कहाँ कहाँ कैसे कैसे दर्शन किए वहाँ के बारे में थोड़ा थोड़ा और सुनेंगे। ठीक है,
जय राम। माणिक नरसिंह की जय।
वो किसमें था वो जियार नरसिंह गमन कॉरिडोर
वो हो चुका ना पहले।
जो पहले।